नमस्कार दोस्तों नगेंद यूटूब टीवी में आपका स्वागत है आज हम बताएंगे कि 25 साल से फ्री में खाना बन रहा है कोई लकडी की जोड़त नहीं कोई एलपीजी की जोड़त नहीं फ्री में आम के आम गुठलियों के दाम कैसे होता है हमारे घर में दोस्तों 25 सा एलपीजी कोई लकडी का यूज नहीं हुआ भोजन बनाने में एकदम मुफ्त विवस्था है दोस्तों यदि आप भी चाहते हैं कि आपको खाना बनाने के लिए कोई इधनकी लिए खर्चना करना पड़े लकडी एलपीजी ना भराना पड़े लकडी ना खरीदना पड़ आप चाहते हैं कि मुफ्त में आपका खाना बने और आप घर में कैसे मुफ्त में खाना बनाने के लिए इधनकी विवस्था कर सकते हैं तो जानने के लिए वीडियो में बने रहे हमारे घर में दोस्तों 25 वर्ष से मुफ्त में बिना कोई एलपीजी और लकडी के खाना बन रहा है दोस्तों तो आज हम बताएंगे यदि आपके घर में गाय है भैंस हैं तो आप छोटे से इंवेस्टमेंट में या सरकारी सबसीडी लेके दोस्तों इसमें आपको बनाने में दोस्तों ये देख रहे हैं गोवर गैस का प्लांट है मैं इसका पूरा वरकिंग प्रिक्रिया बताता हूँ कि यह कैसे वर्क करती है तो दोस्तो यह होता है मैं गुममज दोस्तो जो यह जमीन पर धका हुआ है यह जमीन के अंदर एक गुममज अकार में structure तयार किया जाता है जिसमें गैस बनती है और इस टूर होती है दोस्तो ये एक गुंमज की तरह होता है और इस गुंमज में ये दोस्तो एक टेंक बनाया जाता है छोटा सा जिसमें गाय का बेंस का गोबर को पानी के साथ घोल बनाके गोल बनाके यहां से गुममज में कनेक्शन होता है दोस्तो गोल इस पाइप के द्वारा इस गुममज में चला जाता है और ये गोबर शणने के बाद जो मिथेन गैस बनती है दोस्तो ये सटक के द्वारा आपके किचन में चली जाती है दोस्तो आपका ये जो गुममज है कह भी बनवा सकते हैं 500 मीटर दूर भी यदि आप बनवाएंगे घर से बाहर तो ये आपके किचन तक सटक के द्वारा ये गैस चली जाती है दोस्तों और जो गोवर का मटेरियल होता है ओवर फ्लो होके ये ओवर फ्लो टैंक में एकठा हो जाता है और जब ये टैंक भी फुल हो जाता है दोस्तों तो ये टैंक भी ओवर फ्लो होके साइड में गड़े में ये आके एकठा होता रहता है और इस गड़े में फिर खाद के रूप में सरकी खाद बन जाता है तो दोस्तों गोवर का आप इधन के रूप में गैस गैस जो बनती है इधन के रूप में उप्योग कर सकते हैं किचन में और जो ओवर फ्लो बेस्टे गुट्रियों के दाम इसका खाद भी आप खेतों में डाल सकते हैं तो दोस्तों गाय के गोवर का हैस के गोवर का एकदम बहतरीन उप्योग इधन आपका खाना पूरा बन जाता है एनी टाइम 24 अवर बरसात हो ठंड हो गरम में एनी टाइम गैस बनती है दोस्तों और 24 घंट आपको सप्लाई रहती है इस टैंक से तो गोवर गैस के आपने फाइदे देख ली होंगे दोस्तों इस गोवर से आपका खाद भी बन जाता है और जो गोवर से गैस निकलती है उस गैस से आपका खाना भी बन जाता है और दोस्तों ये सरकारी योजनाओं के तहद आपको म तो आप उनका दूठ का उपयोग तो करते ही हैं इसके साथ उनके गोवर का एकदम बहतरीन उपयोग दोस्तों आपके इगन का खर्चा पूरा बच जाता है हमारी आपको जानकारी कैसी लगी यदि आप भी बनवाना चाहते हैं तो हमें कमेंट में लिखिए और जो भी आपक होगी वह हम आपको बताएंगे हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें हमारे वीडियो को लाइट कर दे और ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें दोस्तों यह हमारा गोवर गैस 25 साल से कंटिनू चल रहा है इसमें कोई आज तक टेकनिकल प्राबलम नहीं हुई और यह हमारे किचन से 500 मीटर दूरी पर बना है दोस्तों जैसे आप यह सटक देख रहे हैं वीडियो पर यह सटक ऊपर हमारे किचन तक गई है दोस्तों तो हमारे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्य बात हमारी जानकारी आप अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को सेर करें